हेलो बच्चों, आप सब लोग तैयार हैं? बात कर रहे थे यूनिट थर्ड पे और चर्चा कर रहे थे चैप्टर सिक्स में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे रूरल डेवलपमेंट के बारे में। अब तक हमने दो पार्ट डिस्कस करे। फर्स्ट पार्ट में हमने जाना कि रूरल डेवलपमेंट क्यों रिक्वायरमेंट है और रूरल डेवलपमेंट क्या होता है। दूसरे पार्ट में हमने डिस्कस किया रूरल क्रेडिट के बारे में, ग्रामीण साख क्या होता है। और अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं मार्केटिंग के बारे में, यानी ग्रामीण क्षेत्र के लोगों के उत्थान और कल्याण विकास के लिए, उनकी उपज के लिए, किसानों की इनकी उपज का उचित मूल्य उन्हें मिल सके, यानी विपणन पर बात करेंगे, मार्केटिंग के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ हम बात करें कृषि विपणन व्यवस्था, एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम पे हम डिस्कस करेंगे कि कृषि से संबंधित जो उपज है वह उचित मूल्य पे किसान को मिल सके, एमएसपी उनको मिल सके, ताकि कृषि किसान को उनकी फसल का उचित भाव मिल सके, ताकि किसान का उत्थान कल्याण हो सके। सबसे पहले बात करते हैं कृषि विपणन क्या होता है, एग्रीकल्चर मार्केटिंग क्या होती है। देखिए, मार्केटिंग का मतलब होता है विपणन, जिसमें माल के उत्पादन से लेकर माल को बेचने तक की क्रिया को शामिल किया जाता है, यानी विक्रय उपरांत, विक्रय से पूर्व और विक्रय के उपरांत तक की समस्त क्रियाएं मार्केटिंग में आती है। मार्केटिंग क्या होती है, विपणन क्या होती है, बच्चों मैं आपको बताना चाहता हूं। एक ऐसा व्यापक विचार या एक ऐसी क्रिया होती है जिसके माध्यम से वस्तु और सेवाओं के उत्पादन से पूर्व की जाने वाली क्रियाओं से लेकर उनके वितरण की और आवश्यक विक्रय उपरांत तक की सभी सेवाओं को शामिल किया जाता है। यानी विपणन एक ऐसी प्रक्रिया होती है, एक ऐसी व्यापक क्रिया होती है जिसके माध्यम से विक्रय से पूर्व से लेकर विक्रय के उपरांत तक समस्त क्रियाओं को मार्केटिंग में, विपणन में शामिल किया जाता है और ये विक्रय बढ़ाने में सहायक होती है। इसलिए कृषि विपणन का उद्देश्य है कि किसान अपनी फसल को ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादित कर सके और उसको फिर अच्छे बाजार में बेच सके और अच्छी उप, उस उपज का उचित मूल्य ले सके। ये सभी चीज़ें कृषि विपणन के लिए आवश्यक है ताकि कृषि विक्रय का बढ़ावा हो सके और किसान को अपनी उपज का उचित मूल्य मिल सके। कृषि विपणन में क्या होता है मैं आपको बताना चाहूंगा बच्चों। कृषकों को अपने उत्पादक उत्पाद जो होता है, जो किसानों के द्वारा जो फसल तैयार की जाती है, उसके लिए उन्हें लाभकारी मूल्य ले लाना इसका मुख्य उद्देश्य है और उनके विकास के लिए ये आवश्यक भी है। जैसे भंडारण का विकास करना, सड़क का निर्माण करना, यातायात की व्यवस्थाएं करना, मंडी का विकास करना, अग्रिम आवश्यकता जैसे कार्य के लिए साख की आवश्यकता होती है। देखिए, विपणन का मतलब ऐसे ही नहीं कि फसल उगाना। देखिए, आपने हमने पढ़ा कि ग्रामीण भारत गाँव का देश है, भारत भारतीय अर्थव्यवस्था एक ग्रामीण अर्थव्यवस्था है और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में आजीविका का जो मुख्य स्रोत है वो कृषि और कृषि से जुड़े कार्य है। यानी ग्रामीण जनसंख्या की अगर हम बात करें तो ज्यादातर जनसंख्या प्राथमिक क्षेत्र पर निर्भर है, उनकी आजीविका का मुख्य सोर्स जो है वो एग्रीकल्चर है। इसलिए एग्रीकल्चर का जब उनका सोर्स है तो उनके द्वारा जो फसल तैयार की जा रही है उस फसल का उन्हें उचित मूल्य मिलना चाहिए, उन्हें मुनाफा होना चाहिए, तभी कृषि कृषक का विकास होगा और ग्रामीण अर्थव्यवस्था उन्नत और संपन्न हो सकेगी। इसीलिए कृषि कृषि विपणन आवश्यक है। इसलिए कृषि विपणन के लिए क्या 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 जरूरी है कि एक तो वो जो किसान के द्वारा फसल तैयार की जाए उनके लिए उन्हें उचित भंडारण व्यवस्था होनी चाहिए, उनकी फसल खराब नहीं होनी चाहिए। साथ ही उनके लिए ग्रामीण क्षेत्र को शहरी क्षेत्र से जोड़ने के लिए प्रॉपर रूप से सड़क व्यवस्था होनी चाहिए, सड़क का निर्माण होना चाहिए, यातायात सुविधाएं होनी चाहिए, और बड़े बड़े मंडी क्षेत्र बनने चाहिए ताकि किसान अपनी उपज को डायरेक्ट बेच सके। और अग्रिम आवश्यकता जैसे कार्यों करने के लिए साख की भी आवश्यकता होती है। इसके अभाव से क्या होता है, जब तक ग्रामीण क्षेत्र के लिए, ग्रामीण किसानों के लिए साख नहीं पहुंचेगा तो वो देसी बैंकर्स के चुंगल में फंस जाएंगे, सेठ साहूकार महाजन के चुंगल में फंस जाएंगे और अपनी फसल उन्हें सस्ते दामों में बेच बेच देंगे और वो उनका शोषण कर लेते हैं। इसलिए कृषि विपणन के लिए ये सभी आवश्यक है ताकि उन्हें उनकी फसल का उचित मूल्य मिल सके। आज़ादी से पहले की स्थिति बताता हूं बच्चों। आज़ादी से पहले क्या था, किसान अपना माल बेचते समय तोल मोल में उनके साथ हेराफेरी होती थी, उनके साथ चीटिंग होती थी, उनके माल के साथ गड़बड़ी की जाती थी, खातों में गड़बड़ी कर की जाती थी और इसीलिए उनका शोषण होता था। प्राय किसानों को बाजार की प्रचलित भाव का कोई अता पता नहीं होता था। जो जमींदार ने बोल दिया वह उसी रेट में उन्हें बेच देते थे। और क्योंकि उसका कारण था अशिक्षा, अनपढ़ थे, उनके पास ज्ञान नहीं था और तकनीकी नॉलेज नहीं था, परंपरागत तकनीकों से वो काम कर रहे थे, इसलिए कृषि क्षेत्र का विकास करना ही आवश्यक जरूरी हुआ। बाजार में प्रचलित भावों का पता नहीं होने के कारण वह अपने माल बहुत ही कम कीमत में उन्हें बेच दे देते, साथ ही उनके साथ तोलफोल तोल में भी हेराफेरी होती थी। इस तरह से कृषि क्षेत्र का विकास नहीं हुआ, क्योंकि किसान बड़ी मेहनत करके फसल को तैयार करता है, परंतु उनके फसल का उन्हें उचित मूल्य नहीं मिल पाता था। उनके पास अपने माल रखने के लिए भी अच्छे भंडार गृह नहीं थे, इसी कारण उनकी फसल खराब होने का उन्हें डर रहता था और दाम नहीं मिलने के कारण भी कम दाम मिलने पर फिर वो क्या करते थे, उसे बेच देते थे, क्योंकि भंडारण की व्यवस्था नहीं होती थी, फसल खराब होने का उन्हें डर रहता था, इसलिए वो सस्ते दामों में बेच देते थे। इसलिए कृषि विपणन के लिए ये रिक्वायरमेंट हुआ। तो बच्चों हम बात कर रहे हैं एग्रीकल्चर मार्केटिंग, कृषि विपणन क्यों आवश्यक है, क्योंकि कृषि विपणन में फसल के उत्पादन से ले, उत्पादन से, से लेकर उत्पादन के बिक्री उपरांत तक की सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है। देखिए कृषि उपज के विपणन में क्या क्या समस्या आती है उस पर हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं भारत में प्रचलित वर्तमान कृषि विपणन व्यवस्था के प्रमुख दोष क्या क्या है। सबसे पहला दोष है बिचौलियों की एक लंबी श्रृंखला। ये एक सबसे बड़ा दोष है, क्योंकि किसान से लेकर उपभोक्ता तक अगर हम बात करें तो उसके बीच में बहुत से बिचौलिए हैं जिनकी वजह से कृषक किसान को अपनी फसल का उचित मूल्य नहीं मिल पाता है। भारत में कृषि उपज के विपणन में किसानों एवं उपभोक्ता के बीच मध्यस्थों की एक लंबी श्रृंखला है, जिसमें अगर हम बात करें साहूकार आ गया, महाजन आ गया, आड़ती आ गया, मिल वाला आ गया, दलाल आ गया, निर्यातकर्ता आ गया, फुटकर व्यापारी आ गया, ये आदि लोग शामिल होते हैं। इसलिए एक लंबी श्रृंखला बन जाती है और इन सभी के द्वारा कुछ ना कुछ इनका मुनाफा जुड़ा हुआ रहता है, इनका कुछ ना कुछ इनका लाभ जुड़ा हुआ रहता है, जिसके कारण किसान को उनकी उपज का उचित मूल्य नहीं मिल पाता है, क्योंकि किसान को जो उपज का मूल्य मिलता है उसमें कुछ ना कुछ हिस्सा ये लोग वसूल लेते हैं, इसीलिए किसान को नुकसान हो रहा है। इसलिए कृषि विपणन करना आवश्यक है और इन समस्याओं को दूर करना आवश्यक है। दूसरा उपज की घटिया किस्म का होना। उपज की घटिया किस्म होने के कारण क्या है, क्योंकि देखो खेत छोटे हो गए, किसान के पास पर्याप्त तकनीक नहीं है, पूंजी नहीं है, इसके कारण वो परंपरागत ढंग से ही खेती कर रहा है और जब परंपरागत ढंग से खेती कर रहा है तो वो पर्याप्त रूप से उपज तैयार नहीं कर पा रहा है, उसके पास अच्छे बीज नहीं है, खाद की समस्या है, सिंचाई के संसाधनों का अभाव है, इसी कारण कृषकों को अपनी उपज जो उनकी उपज तैयार हो रही है वो घटिया किस्म की हो रही है और फिर उन्हें वो सस्ते दामों में बेच देते हैं और किसान ऋण में चला जाता है और ऋणग्रस्त हो जाता है। और यही कारण है कि कृषक का कृषक जो है, किसान का है, वो शोषण हो रहा है। वही बात करें भंडार सुविधाओं का भी अभाव है। जब किसान अपनी फसल को तैयार कर लेता है तो जब वह अच्छे समय का इंतजार करता है, भाव का इंतजार करता है, लेकिन क्या करे, अपने माल को रखने के लिए उसके पास पर्याप्त रूप से भंडार गृह नहीं होता है और इसी कारण वह उसे शीघ्र बेच देता है। तो बच्चों यह बात करेंगे भंडार सुविधाओं का अभाव। भंडार सुविधाओं का अभाव क्या होता है, मैं बता दूं कि भारत में किसानों के पास ऐसे भंडारण सुविधाएं नहीं है, कोल्ड स्टोरेज नहीं है, बड़े बड़े भंडार गृह नहीं है ताकि वो अपने फसलों को बचा सके, क्योंकि कई जगह चूहों की समस्या रहती है, कई जगह फसल खराब होने का डर रहता है, बरसात के पानी की समस्या रहती है, जहाँ किसानों को अपनी उपज को रखने के लिए कुछ समय के लिए सुरक्षित रख सके तथा अच्छा भाव आने तक वह इंतजार कर सके, ऐसी स्थिति, ऐसी व्यवस्था अभी तक नहीं है। इसी कारण कृषकों को अपनी उपज को शीघ्र बेचने के लिए विवश होना पड़ता है। तो दूसरा सबसे बड़ा दोष क्या है, भंडार सुविधाओं का अभाव। आगे बच्चे बात करते हैं परिवहन सुविधाओं का अभाव, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। देखिए क्या होता है, किसान को अपने आसपास ही फसल बेचने के लिए मजबूर होना पड़ता है, वो शहरी क्षेत्र में या दूसरे इलाकों में अपनी फसल नहीं बेच पाता है। उसका सबसे बड़ा कारण है परिवहन सुविधाओं का अभाव। देखिए कृषि वस्तुओं की विपणन की कठिनाइयों में एक कठिनाई परिवहन सुविधाओं की भी अभाव है। जैसे गांव और शहरों को जोड़ने में अधिकांश सड़कें जो है वो बरसात के कारण टूट फूट जाती है, क्षतिग्रस्त हो जाती है, जहाँ पे मौसम बरसात के मौसम में चलना भी मुश्किल हो जाता है। सब परिवहन के साधनों के रूप में, जैसे आज भी बात करें तो परिवहन के साधनों के रूप में वहाँ पे ऊँट गा, ऊँट गाड़ी, गधा गाड़ी, खच्चर गाड़ी, बैलगाड़ी आदि का उन्हें प्रयोग करना पड़ता है, जिसके कारण उन्हें बहुत समय लगता है वहाँ पहुँचने में और अपनी फसल को वो बेच नहीं पाते और उचित मूल्य दिला नहीं पाते। ये साधन बहुत महंगे पड़ जाते हैं और समय से ज़्यादा उन्हें उन्हें पहुँचने में बहुत समय अधिक लगता है, इसलिए कृषि वस्तु का उनका क्षय होना है, क्षय होने लग जाता है, फसल खराब होने का उन्हें डर लगता है। तो इन कारणों की वजह से भी कृषि विपणन नहीं हो पा रहा है अच्छे से। इसके अलावा वित्तीय सुविधाओं का अभाव भी है। देखिए वित्तीय सुविधाओं का अभाव क्यों है? क्योंकि किसानों के पास वित्तीय सुविधाओं के लिए पर्याप्त रूप से संस्थाएं नहीं है, संस्थागत साख संस्थाएं नहीं है। इसी कारण उन्हें देसी बैंकर से ऋण लेने के लिए मजबूर होना पड़ता है और देसी बैंकर उनसे क्या करते हैं, अधिक मात्रा में ब्याज वसूलते हैं और उनका शोषण करने लग जाते हैं। इसलिए किसान अपनी फसल का उचित मूल्य नहीं ला पाता है और जितना मूल्य वो प्राप्त करता है उतना वो चुकाने में ही पूरा हो जाता है। इस तरह से वित्तीय सुविधाओं की कमी की वजह से भी कृषि विपणन पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पा रहा है, लेकिन फिर भी सरकार के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। तो बात कर रहे हैं हम कृषि विपणन में। कृषि विपणन के लिए सरकार के द्वारा उन्नीस सौ पैंसठ में कृषि मूल्य आयोग या कृषि कीमत आयोग का गठन किया गया, जिसे बाद में उन्नीस सौ पिचासी में नाम बदलकर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया। सरकार इसके लिए प्रयास कर रही है और कृषि उपज के विपणन हेतु सहकारी क्षेत्र में सरकार के द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर एक नाफेड नाम की संस्था का गठन किया है। नाफेड जो है वो नेशनल लेवल की संस्था होती है, जिसका पूरा नाम है national agricultural cooperative marketing federation limited. इसको शॉर्ट में नाफेड कहते हैं। हिंदी में इसका पूरा नाम होगा राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ। और इसकी स्थापना जो हुई थी बच्चों वो दो अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य मिल सके, उनका शोषण रुक सके, ताकि उनका उत्थान और कल्याण हो सके और ग्रामीण अर्थव्यवस्था संपन्न हो सके। इसके लिए साथ ही सरकार ने फसलों का उचित मूल्य मिल सके इसलिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करी। न्यूनतम समर्थन मूल्य को एमएसपी कहते हैं, यानी मिनिमम सपोर्टेड प्राइस। किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य दिलाने के लिए सरकार के द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित किया जाता है, यानी इस मूल्य से कम किसान अपनी फसल नहीं बेचेगा। मान लीजिए अगर बाजार में अत्यधिक मात्रा में फसल का उत्पादन हो जाता है तब भी किसान इससे कम पे नहीं बेचेगा। अगर उसकी फसल कोई नहीं खरीदेगा तो सरकार द्वारा खरीद लिया जाएगा, नाफेड इसे खरीद लेगी। तो ध्यान रखिएगा, इसकी घोषणा राष्ट्रीय कृषि लागत तथा मूल्य आयोग करता है। और एमएसपी पर इन इन उपज को कौन करेगा, खरीदने का काम करेगा? करे करेगा नाफेड करेगा। तो राष्ट्रीय स्तर पर नाफेड खरीदता है और राजस्थान में ये राजफेड खरीदता है। जबकि खाद्यान्नों के रख रखाव उनके संरक्षण का काम एफसीआई करता है। एफसीआई का पूरा नाम होता है बच्चों, पूरा नाम होता है बच्चों फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। क्योंकि जब सरकार किसानों से फसल को डायरेक्ट खरीद लेती है तो फिर उस फसल को कहाँ रखती होगी, तो उन्हें एफसीआई के गोदामों में रखती है। पहली बार एमएसपी की घोषणा जो हुई थी वो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी, लेकिन व्यवस्थित रूप से इसकी घोषणा उन्नीस सौ पिछहत्तर छिहत्तर में हुई थी। तो बच्चों एमएसपी समझ में आ गया, क्योंकि रिसेंटली एमएसपी के बारे में हम पढ़ भी रहे हैं। एमएसपी का पूरा नाम होता है मिनिमम सपोर्टेड प्राइस। तो कृषि विपणन को सशक्त बनाने के लिए सरकार के द्वारा समय समय पर कृषि विपणन के सुधार के प्रयास किए जा रहे हैं और उसी में एक सबसे बड़ा प्रयास है एमएसपी। ठीक है बच्चों, आगे बात करते हैं जैविक कृषि के बारे में। ये हमारे टॉपिक का लास्ट पॉइंट आ गया। जैविक कृषि के बारे में बात करते हैं। इसका सुझाव पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने दिया था, क्योंकि कृषि में बढ़ते रासायनिक दुष्प्रभाव को रोकने के लिए, जैविक खाद को बढ़ावा देने के लिए पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने जैविक खेती पर जोर दिया। और जैविक खेती को अपनाने वाला पहला राज्य है भारत में सिक्किम, ये भी ध्यान रखना बच्चों। इसलिए डॉक्टर कलाम को जैविक खेती का जनक कहा जाता है और द्वितीय हरित क्रांति का भी जनक कहा जाता है। वैसे पर बताना चाहूंगा, प्रथम हरित क्रांति का जनक या भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। वैसे विश्व में हरित क्रांति का जनक नॉर्मन ई बोरलॉग को कहा जाता है। तो बच्चों इस चैप्टर में हमने ये जाना कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था क्या होती है, ग्रामीण विकास क्यों आवश्यक है, क्योंकि भारत गाँव का देश है और गाँव का विकास करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि भारत में अधिकतर आबादी गाँव में निवास करती है और गाँव ग्रामीण जनसंख्या की आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि और कृषि से जुड़े कार्य है। इसलिए इन सभी क्षेत्रों का विकास करना आवश्यक है। इसलिए उन्हें पर्याप्त रूप से ऋण मिल सके, साख का विस्तार हो सके, उनकी उपज का उन्हें उचित मूल्य मिल सके, उनके जीवन स्तर का उत्थान करना, यही ग्रामीण विकास है। इसी साथ ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। धन्यवाद।